नमस्कार जोहार। जिस तरह से jairam mahto से हमेशा ये सवाल पूछा जाता था कि केंद्रीय कमेटी का विस्तार कैसे होगा और कब होगा, लेकिन कल आ, शाम को जिस तरह से तमाम आ, जितने भी पोस्ट थे सभी लोगों को भरा गया है, सभी लोगों के लिए अलग अलग जगह के केंद्रीय कमेटी का विस्तार हो चुका है। सारी चीज़ों को आप तक हम पहुंचाने से पहले तमाम लोगों का नाम के साथ साथ कौन सा पोस्ट मिला है ये जानने का प्रयास करेंगे। जी हाँ, JBKSS लगातार चुनावी मुद्दे में आने के बात को कह रही है, उसी को लेकर जिस तरह से चुनावी मुद्दा अभी विगत अगर आम चुनाव की बात करें तो ज़्यादा दिन बचा है नहीं, जिस वजह से JBKSS ने अपना जो कुछ भी है, जितना भी सेंट्रल कमेटी का गठन होना था वो सारी चीज़ों को jairam mahto अपने सोशल मीडिया के माध्यम से लोगों के बीच पहुंचा दिए हैं। हालांकि ये सब देखने के बाद लोगों में तरह तरह का सवाल भी आ रहा है कि हमें ये पोस्ट मिलना चाहिए था लेकिन मिल गया दूसरा। लेकिन ये कोर कमेटी का जो आ, बात निकल के आता है, कोर कमेटी जो कुछ भी सही लगता है वही रखते हैं। तो jairam mahto जी की तरफ से जो कुछ भी बातें निकल के आया वो सारी चीज़ मानना ही पड़ेगा। हालांकि केंद्रीय कमेटी का विस्तार जो है वो हो चुका है और होने के बाद किन किन लोगों को क्या क्या पोस्ट मिला है सारी चीज़ों को आप तक हम पहुंचाएंगे। लेकिन इससे पहले एक चीज़ बता दें कि झारखंड में हमेशा ही JBKSS में एक ब्लेम लगाया जाता था इस पार्टी पे कि ये महतो का पार्टी है, लेकिन जब हमने केंद्रीय कमेटी का जब विस्तार हुआ, जब का, का, कार्यकारी सदस्य का जब चयन हुआ तो वहाँ पता चला कि सभी प्रकार के जाति धर्म से रिलेटेड लोग वहाँ पे उस केंद्रीय कमेटी में हैं। तो इससे साफ पता चल रहा है कि JBKSS उस मानसिकता के साथ नहीं उतर रहा है जिस मानसिकता के साथ लोग कह रहे थे कि ये एक पार्टी, एक समुदाय के पा, पार्टी बनकर रह गया है, jairam mahto एक समुदाय के लोग बन नेता बनकर रह गए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। जिस तरह से कमेटी के जब विस्तार की प्रक्रिया जब बात सामने आया और सेंट्रलाइजेशन जब हुआ, उसमें जब आ, सबसे बड़ी बात ये भी आ रहा है कि JBKSS की तरफ से किस जिस तरह से अध्यक्ष जो थे tiger jairam mahto थे और महासचिव जो थे फरजान खान जी थे, लेकिन अब दूसरी बात ये भी सामने आ रहा है कि केंद्रीय महिला मोर्चा का भी यहाँ पे ऐलान हो चुका है और उन लोगों का भी नाम सामने आ गया है। जिस तरह से उसका अध्यक्ष जो है केंद्रीय अधक्ष दमयंती मुंडा को बनाया गया है, यहाँ पे मुंडा समाज के लोगों को भी केंद्र में जगह दिया गया है। जिस तरह से महिला मोर्चा में केंद्रीय अध्यक्ष के तौर पर श्री दमयंती मुंडा जी जो है उसको जगह दिया गया है। अगर हम केंद्रीय महासचिव की बात करें तो उषा महतो को दिया गया है और तमाम जो उपाध्यक्ष वगैरह है वो सब निवेदिता वगैरह लोग हैं, जितने कोई भी तमाम और भी लोग हैं जैसे भारती कुशवाहा, सरोज कुमारी, सुनीता देवी, उषा देवी, पिंकी महतो और और जो रूपा महतो, सुलेखा महतो, सुलेखा देवी, लीलावती देवी और तमाम जो लोग हैं और भी लोग हैं, इन लोगों को आ, महिला मोर्चा में जगह दिया गया है। तो पहली बार जिस तरह से JBKSS ने महिलाओं को इस पार्टी में जगह दिया है, आंदोलन होता था, आंदोलन में सभी लोग पहुंचते थे, पहुंचने के बाद सब कोई अपना अपना योगदान देते थे, लेकिन इस बार केंद्रीय कमेटी में, केंद्रीय सेंट्रलाइजेशन में जिस तरह से महिलाओं को जगह दिया है और जगह देने के बाद एक आदिवासी मूलवासी को केंद्रीय अध्यक्ष बना देना, ये सबसे बड़ी बात होती है, क्योंकि दमयंती मुंडा जो है वो आदिवासी समाज से बिलोंग करती है और jairam mahato पे हमेशा ये टेक रहता था कि ये आदिवासी बहुल क्षेत्र में अपना परचम नहीं लहरा पा रहे हैं, तो इस वजह से भी हो सकता है कि ये सभी लोगों को अपना जगह दे रहे हैं और इसी वजह से आज देख सकते हैं कि दमयंती मुंडा जो है केंद्रीय अध्यक्ष बन गए हैं JBKSS की। तो ये सब सारी चीज़ें जो है वो देखने लायक बात होंगी और तमाम लोग ये जो चीज़ें हैं, जो निकल के बातें निकल के आई हैं, ये सारी चीज़ें जो है ये jairam mahto अपने फेसबुक अकाउंट में साझा किए हैं, तो उसी को लेकर हम आप तक पहुंचाने का कोशिश कर रहे थे। और दूसरी बात, जो केंद्रीय कार्यवाहिनी समिति जो है फिर बना है, जिसमें से कोषाध्यक्ष वगैरह भी बना है, जिसमें विकास कुमार महतो हैं और तमाम लोग हैं, इसके प्रधान सचिव हैं, सचिव हैं, केंद्रीय प्रवक्ता हैं, जो विजय सिंह जी के बारे में आप लोग पता ही होगा कि वो भी प्रवक्ता थे और अभी भी हैं, सुनील जी हैं, फिर राजेश जी हैं। तो सारे लोग जो हैं वो मिलकर अभी के केंद्रीय कमेटी का विस्तार प्रक्रियाएं जो चल रहा है, तमाम लोगों को यहाँ पे जगह दिया गया है। जितने भी इस आंदोलन में साथ थे, जितने भी आंदोलन में एक मिल के किए थे, जैसे संजय मेहता हो, मनोज यादव हो, चाहे तो देवेंद्र नाथ महतो, सब सभी को कहीं ना कहीं जगह मिला है। अब इन लोग जिस जगह पे चाह रहे थे वहाँ अगर नहीं मिला है तो ये कहीं ना कहीं कोर कमेटी अपने स्तर से बात को रखी है और ये पार्टी का रूल रेगुलेशन कुछ डिसिप्लिन होता है उसको मेंटेन करते हुए सभी लोगों को जगह दिया गया। तो तमाम चीज़ों का आ, हम अधिकतर ब्यौरा इस चीज़ को दे रहे हैं कि jairam mahto ने लड़कियों को सेंट्रलाइजेशन में, सेंट्रल में जगह दिया है और इसमें मेन जगह जो है दमयंती मुंडा को दिया गया है, जिसमें केंद्रीय अध्यक्ष के पद पर स्थापित है जो दमयंती मुंडा जी हैं। जिसमें अगर हम बात करें कि JBKSS की पहली केंद्रीय महिला जो हैं वो दमयंती मुंडा जी होंगी और महासचिव जो है वो, वो आप तक हम पहुंचाने का कोशिश कर रहे थे। तो इस बात से हमेशा ही अवगत करा दें कि तमाम लोग ये कह रहे थे कि सेंट्रल का विस्तार नहीं हो रहा है, सेंट्रल का विस्तार नहीं होगा तो JBKSS का जो बात निकल के आता है लोग कैसे इसमें जुड़ेंगे। तो सेंट्रल का बात जहां तक होना था वो हो गया है और लगातार ये बात सामने आ रहा है कि jairam mahto जो है giridih loksabha से चुनाव लड़ेंगे और ये कल के लाइव सेशन में उन्होंने कहा भी कि बाकायदा जिस जिस बात को उन्होंने हमेशा ही कहते हुए नजर आते हैं कि हम giridih से लड़ेंगे, तो वो बात निकल के आई है। और हालांकि और एक बात सामने आया कि हम पाँच छः सीटों पर लड़ेंगे, तो jairam mahto ने ये डिक्लेयर जो है वो कुछ ही दिनों में कर देंगे। जिस तरह से चुनावी शंखनाद हर हर एक जगह पे बच चुका है। तो तमाम लोग ये सोच रहे हैं कि कहाँ कहाँ से कौन होंगे उम्मीदवार। तो ये सारी चीज़ों का जो ब्यौरा है वो आप तक हम पहुंचाते रहते हैं। बाकी सारी चीज़ों को आप तक पहुंचाएंगे, बने रहें, देखते रहिए। केंद्रीय कमेटी में बहुत सारे लोगों को जगह दिया गया है, बहुत सारे लोगों को जगह नहीं दिया गया है, लेकिन ये पहला दूसरा लिस्ट जारी किया गया है, आगे और लिस्ट जारी होगा। तमाम लोगों को इसमें जगह दिया गया है। और एक बात, जो प्रधान महासचिव हैं जो फरजान खान जी हैं, उसके नीचे भी महासचिव बहुत सारे लोग हैं जिसको अलग अलग जगह से डिप्यूट किया गया है। और उपाध्यक्ष है मोतीलाल महतो हैं, उनके नीचे भी उपाध्यक्ष लोग बहुत सारे हैं, जैसे तरुण महतो हैं। हम लोगों को रखा गया है जिसमें हर एक जगह से लोगों को जोड़ा गया है। इसमें तमाम प्रमंडल से लोगों को इकट्ठा करके सेंट्रल में अपना जगह दिया है, जिसमें पांचों प्रमंडल के लोग हैं और तमाम जाति धर्म से लेकर मिलाकर यहाँ पे चला है। तो ये कहीं ना कहीं देखने लायक बात होंगी कि JBKSS जिस तरह से अपना रणनीति सेट कर रहा है और करने के बाद जिस तरह से लोगों को जोड़ने का काम कर रहा है, तो ये कहीं ना कहीं एक ऐतिहासिक पल होगा। और तमाम लोग ये सोच रहे थे कि सेंट्रल का विस्तार नहीं हो रहा है तो दो पोस्ट रह कर ही क्या होगा, लेकिन सेंट्रल का भी विस्तार हो चुका है। तो इससे साफ पता चल रहा है कि ये जो है चुनावी मुद्दों को लेकर बड़ी ही मुखरता से जवाब देने का काम करेंगे, जिस तरह से ये सामने आ रहा था। लेकिन ये सब चीज़ों को देखने लायक बात होंगे कि क्या कुछ होगा, क्योंकि विगत एक दो महीना में आम चुनाव का जो है वो भी आगाज हो जाएगा, उसमें भी अपना हथकंडे जो है ये अपनाने को लेकर jairam mahto हमेशा कहते हुए नजर आते हैं। और दूसरी बात, जो सभाओं की जो दौर था वो ख़त्म हो चुका है। सभा विगत एक दो बचा होगा, उसके बाद तो सभा भी बंद हो जाएगा, क्योंकि बड़े बड़े सभा जितने महासभा होते थे, महा आंदोलन कह सकते थे, उस तरह का जो एक दूसरे के साथ मिलते थे, एक दूसरे का जो मंच साझा करते थे, वो दौर भी अब ख़त्म होने वाला है। अब ये राजनीतिक मोड़ को ले जाएंगे, तो कहीं ना कहीं सेंट्रल में इस तरह का लोगों को जोड़ना बहुत स्वाभाविक था और जोड़ा भी, और जिस वजह से आज हम कह सकते हैं कि सेंट्रल का जो विस्तार प्रक्रिया है हो चुका है। लगभग पचास से साठ सत्तर आदमी को जोड़ा गया है सेंट्रल में, और, और भी लोगों को जगह मिलेगा। तो ये देखने लायक बात होगा कि अगला जो लिस्ट जारी होगा उसमें किसको कहाँ जगह मिलेगा, कौन कहाँ से क्या होंगे, ये सारी चीज़ों को आप तक हम पहुंचाएंगे। लेकिन दूसरी बात, हर एक जगह में, हर एक जगह से, हर एक विधानसभा से, हर एक प्रमंडल से हाँ, लोगों को रखा गया है और यहाँ पे जोड़ा गया है। तो कहीं ना कहीं JBKSS एक प्रखरता से अपनी बात को रखने का कोशिश कर रही है और तमाम पार्टियों को एक जो जवाब देने का काम है, वो एक तरह से चुनौती देने का काम है, वो करने का लेकर तमाम सेंट्रल में जिस तरह से विस्तार प्रक्रिया हो चुका है, सारी चीज़ों की जानकारी आप तक।